नमस्कार किसान भाइयों, आपका प्रेम खेती यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप भी लोग स्वस्थ होंगे। मकर संक्रांति, आने वाली मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामनाएँ आप सभी लोगों को। इसी अवसर पर माननीय प्रधानमंत्री कुसुम सोलर पंप योजना निकाली गई है, जिसमें टोकन निकाले जाएँगे। प्रधानमंत्री कुसुम सोलर पंप योजना, जिसमें सोलर पंप के द्वारा हम लोग खेतों में लगाते हैं, सिंचाई करते हैं, जिस पे साठ प्रतिशत तक अनुदान रहता है। तो उसकी टोकन निकाली जाएँगी। कौन कौन सी तारीख में कौन कौन से मंडल की टोकन निकाली जाएगी। हमारे उत्तर प्रदेश में अठारह मंडल हैं, अठारह मंडल को चार चरणों में बांटा गया है। जो पहला चरण हमारा सोलह तारीख से स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें आप सभी लोग किसान भाई इसका टोकन निकाल करके अपना लाभ ले सकते हैं, क्योंकि डीजल की महँगाई को देखते हुए ये सोलर पंप योजना बहुत बढ़िया योजना है। इसे एक बार लगाना है और इसे चालीस पैंतालीस साल तक ये बराबर निरंतर काम करता है। इसमें टूट फूट ना हो तो ये निरंतर काम करता रहता है और डीजल की महँगाई को देखते हुए बहुत बढ़िया योजना है ये। तो ये सरकार की तरफ से साठ प्रतिशत इस पर अनुदान है, तो जिसमें आप लोग टोकन निकाल सकते हैं, जिसमें सोलह तारीख से हमारा है जो टोकन निकालना स्टार्ट हो जाएगा प्रधानमंत्री कुसुम सोलर पंप योजना अंतर्गत, जिसमें सोलह तारीख से हमारे किसान भाई जो चित्रकूट मंडल, बनारस मंडल और प्रयागराज मंडल के किसान इन ज़िलों के जो भी किसान भाई हैं, इन मंडल के अंतर्गत जो भी जिला आते हैं, वो अपना टोकन निकाल सकते हैं। ऐसे ही सत्रह तारीख को सत्रह जनवरी बरेली, कानपुर, मिर्ज़ापुर, बस्ती के मंडल में जो भी जनपद आते हैं, उन ज़िलों के किसान भाई अपना टोकन बारह बजे से निकाल सकते हैं। ऐसे ही अठारह तारीख, अठारह जनवरी में मेरठ मंडल, लखनऊ मंडल, अयोध्या मंडल के जो भी किसान भाई हैं, वो अपना टोकन निकाल सकते हैं। ऐसे ही 19 जनवरी सहारनपुर, मुरादाबाद, आगरा, अलीगढ़ मंडल के जो भी किसान भाई हैं, वो अपना टोकन निकाल सकते हैं। ऐसे 20 जनवरी 20 जनवरी झांसी, गोरखपुर, आजमगढ़, देवी पाटन के जो भी मंडल में, मंडल के अंतर्गत जो भी जनपद आ रहे हैं, उसमें जो भी किसान भाई हैं, वो अपना टोकन निकाल सकते हैं। ये टोकन 12 बजे से निकालना प्रारंभ किया जाएगा और जब तक लक्ष्य नहीं ख़त्म होगा, जब तक आप इसका टोकन निकाल सकते हैं। ये टोकन निकालेंगे तो जिसमें इसमें कुछ कैटेगरी दी दे रखी हैं हार्स पावर के हिसाब से। आपका हार्स पावर, जिस हार्स पावर का आप टोकन निकालना चाहते हैं, उतने हार्स पावर का आपको निकालना होगा, उसी के आधार पे आपसे ड्राफ्ट जमा होगा। तो जैसे आप दो हार्स पावर का टोकन निकालते हैं डीसी, दो हार्स पावर में डीसी टोकन निकालते हैं। ये सरफेस, सरफेस का मतलब इसकी मोटर है जो ज़मीन के ऊपर रखी जाती है। इसमें आपको कृषक अंश है जो तिरसठ हज़ार छः सौ छियासी रुपये आपको जमा करना होगा। ऐसे दो हार्स पावर एसी सरफेस, इसका भी मोटर ऊपर रहेगा, निकालते हैं तो इसमें भी तिरसठ हज़ार छः सौ छियासी रुपये आपको जमा करने होंगे। ऐसे दो हार्स पावर में एसी समरसीबल, इसका मोटर ज़मीन के अंदर रहेगा, इसका टोकन निकालते हैं दो हार्स पावर में एसी रहेगा ये, इसमें चौंसठ हज़ार छः सौ उनतीस रुपये आपको जमा करने होंगे। ऐसे तीन हार्स पावर डीसी, ये समरसीबल रहेगा, इसका टोकन निकालते हैं तीन हार्स पावर का तो इसमें अट्ठासी हज़ार अट्ठासी रुपया आपको जमा करना होगा। ऐसे तीन हार्स पावर में डीसी था पहले, अब एसी है, अब एसी का निकालते हैं तो इसमें सत्तासी हज़ार एक सौ अठहत्तर रुपये आपको जमा करने होंगे। ऐसे पाँच हार्स पावर का टोकन निकालते हैं तो इसमें कृषक अंश जो रहेगा एक लाख पच्चीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये आपको जमा करने होंगे। साढ़े सात हार्स पावर का टोकन निकालते हैं, ये भी एसी होगा, साढ़े सात हार्स पावर एसी, ये भी समरसीबल है, इसमें एक लाख बहत्तर हज़ार छः सौ अड़तीस रुपये जमा करने होंगे। ऐसे दस हार्स पावर एसी टोकन निकालते हैं दस हार्स पावर का, तो जिसमें दो लाख छियासी हज़ार रुपये एक सौ चौंसठ रुपया ये कृषक अंश ये जमा करना होगा। इसे जमा करने के बाद में आप इसको लगवा सकते हैं। आप है जो इसके लिए बोरिंग होनी चाहिए, इसमें टोकन पहले आप निकालते हैं तो टोकन की निकालने की जो धनराशि है वो सरकारी फ़ीस वो पाँच हज़ार रुपये है सभी की, जिसमें पाँच हज़ार रुपये वो सरकारी फ़ीस जमा की जाएगी और आप जमा करते हैं और उसके एक सप्ताह के अंदर आपका टोकन कन्फर्म हो जाता है। एक सप्ताह के अंदर आप जो धनराशि ये जमा करेंगे तो आपका क्लियर हो जाएगा। जो अगर नहीं जमा कर पाते हैं तो आपकी टोकन की जो धनराशि है पाँच हज़ार रुपये वो जब्त कर ली जाएगी और आपका कैंसिल हो जाएगा। तो इसका भी विशेष ध्यान रखें। तो जिसके लिए बोरिंग है, बोरिंग किसान की होनी चाहिए, जिसमें दो हार्स पावर का आप समरसीबल इसका सोलर पंप लगवाना चाहते हैं तो उसके लिए बोरिंग है जो किसान की होनी चाहिए वो चार इंची होनी चाहिए। ऐसे तीन हार्स पावर और पाँच हार्स पावर का सोलर पैनल आप लगवा रहे हैं तो आपकी बोरिंग का जो साइज है वो छः इंची होना चाहिए। ऐसे ही आप साढ़े सात और दस हार्स पावर का टोकन निकाल रहे हैं, सोलर पंप लगवाना चाहते हैं तो इसमें बोरिंग का साइज है जो आठ इंची होना चाहिए। ये मानक है इसका और इसके आधार पर ही आपका लगाया जाएगा। जो अगर मौके पर बोरिंग लगे नहीं पाई जाती है इतने साइज की तो आपका ये निरस्त कर दिया जाएगा। इस तरीके से इसकी गाइडलाइन है। तो अपना जो भी लगवाना चाहते हैं या जो बोरिंग है आपके आपके पास, उसी पर, उसी के आधार पर आप इसका टोकन निकालें। टोकन निकालने के लिए उत्तर प्रदेश की जो वेबसाइट है W W agriculture U P government dot in पर आप जाएंगे, इसका लिंक उसमें दिया रहेगा, उस लिंक पर जाएंगे और जैसे ही इस पर अपना पंजीकरण नंबर, पंजीकरण नंबर वही जिसमें सम्मान निधि आ रही है आपकी, वही पंजीकरण नंबर इस पर पड़ेगा और पंजीकरण नंबर डालेंगे, आधार नंबर पड़ेगा, मोबाइल पड़ेगा आपका मोबाइल नंबर जिस पे ओटीपी जाएगा। ओटीपी डालने के बाद में आपकी ये सूची खुल कर के आ जाएगी, जिस सूची में आप जो भी हार्स पावर का सोलर पैनल लगवाना चाहते हैं उसको सेलेक्ट करिएगा। सेलेक्ट करने के बाद में आपका टोकन जनरेट हो जाएगा। जब कंफर्म या तो तुरंत हो जाएगा या कंफर्म होने का मैसेज बाद में आएगा।
उसी के साथ में आपकी पाँच हज़ार रुपये टोकन धनराशि जमा की जाएगी। धनराशि जमा करने के बाद आपकी जो भी जिस हार्स पावर का टोकन आपने निकाला है, वो धनराशि आपको इंडियन बैंक में चालान के माध्यम से जमा करनी होगी। जमा कर देते हैं तो उसके बाद में आपके यहाँ सोलर पैनल लग कर तैयार हो जाएगा। कंपनी आएगी, सर्वे करेगी, सर्वे कृषि विभाग के लोग करेंगे। सर्वे में आपकी बोरिंग देखी जाएगी, उतने हार्स पावर की है या नहीं, उतने इंच की बोरिंग है या नहीं है। बोरिंग है तो आपका है जो सोलर पैनल का सामान आपके घर पर आ जाएगा, वो लगाया जाएगा। जब तक चल नहीं जाएगा, जब तक उस कंपनी को भुगतान नहीं किया जाएगा, उसके बाद उसका सत्यापन होगा। इस तरीके से आप प्रधानमंत्री कुसुम सोलर पंप योजना का लाभ पा सकते हैं। उत्तर प्रदेश के कोई भी किसान हैं आप, तो इन जो तारीखें हमने बताई हैं, इन तारीखों में अपना टोकन निकालें। टोकन निकालेंगे तभी इसका लाभ पाएंगे, क्योंकि इसकी ऑनलाइन बुकिंग है। ऑनलाइन बुकिंग जिस तरीके से हमने बताया है उस तरीके से अपनी बुकिंग करा करके इसको लगाइएगा, क्योंकि ये डीजल की महंगाई को देखते हुए ये भारत सरकार ने जो भी योजना निकाली है, प्रधानमंत्री कुसुम सोलर पंप योजना, ये बहुत बढ़िया योजना है। इसमें पैसे एक बार लगाने हैं, क्योंकि फसल पैदा करने के लिए हमें पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और सबसे ज़्यादा लागत हमारी सिंचाई में आती है। तो जहाँ पे सिंचाई का साधन नहीं है और पानी वाटर लेवल अच्छा है, तो वहाँ पर है जो आप इसको लगवाइएगा। एक बार पैसा आपका लगेगा, बराबर आप इसका निरंतर लाभ पाइएगा, क्योंकि जिस समय धूप ज़्यादा होती है उसी समय हमें पानी की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है और उसी समय ये पानी अच्छा देता है, क्योंकि ये सूर्य की लाइट से ही ये काम करता है। तो हमें उस समय पानी भी अच्छा मिलता है और हमें पानी की ज़रूरत भी ज़्यादा होती है। तो ये डीजल की महंगाई को देखते हुए ये बहुत बढ़िया योजना है, आप लोग भी इसका लाभ उठाइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे वीडियो हमारे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। Thank you. जिस ज़िले से आप इस वीडियो को देख रहे हैं, अपना नाम और अपना जनपद लिख करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you, धन्यवाद।